जैकिसान दोस्तों आपका चैनल में स्वागत है दोस्तों सागवन की खेती करके आप करोरपती बन सकते हैं जी हाँ जानते हैं कैसे लेकिन दोस्तों जानने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब इसकर दें साथ-साथ दोस्तों वेल आइकन की गट्टी को जुर्दमाएं और दोस्तों लाइक वाज सेर भी करें दोस्तों देश में पिछले कुछ समय से लोगों को परंपरी खेती का जुकाव कम हो गया है जैसा कि सभी को मालूम है और नकदी फसलों और पेंड लगाने के प्रचलंग में तेजी आई है अगर आप भी प पर कमाई करना चाहते हैं तो आज हम बताते हैं कि आप सागवन के पेंड लगा सकते हैं और इन पेंडों से जो है बंपर कमाई की जा सकती है सागवन का 200 सालों तक पेंड जो है जीवित रहता है और इसकी लंबाई जो है 100 से लेकर 140 फिट तक होता है और इसके पौदों क्य का इस्तेमाज जो दवाईयां बनाने में भी होता है। इसकी लकड़ी का इस्तेमाल प्लायूड, जहाज, रेल के डिबबे और फनीचर्स बनाने के लिए काम किया जाता है। और इसके अरावा सागवन की छाल और पत्तियों से भी कई तरह की सक्ति वर्धक दवाईयों को बन पत्तरा की मिट्टी की जरूरत नहीं होती है और इसके पौधों को आप दोमट मिट्टी में आसानी से उगा सकते हैं और सागवन के पौधों को कभी भी जल जमाओ वाली जगों पर नहीं लगाना चाहिए। जिसकी वज़े से ये जल जमाओं से जो है पौधों में रोग लगने का खत्रा बन जाता है और सागवन के पौधों सामान ताप मंद में अच्छी बढ़ोतरी करते हैं सागवन के पौधों को ठंड़ वाले इलाकों में नहीं लगाया जाता है इसकी खेती में भूमिका पियच मान जो है 6.5 से लेकर 7.5 के बीच में होना चाहिए। आमत तो बीच सागवन के पौधे लगाया जा सकते हैं जब ये पौधे कटाई के लिए तयार हो जाते हैं तो करोणों रुपे जो है से मुनाफ़ा कमाया जा सकता है दोस्तों अगर आप भी पेंड लगाना चाहते हैं अपने खेतों में और पेंडों सी इंकम चाहते हैं तो आगोंद की खेती करके अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो दोस्तों इसी के साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आउस्ट करने साथ साथ दोस्तों लाइक वाशेर भी करें जैकिसान दोस्तों